दोस्तो बिग बॉस सीजिन 15 के लाइफ इड में एक वार फिर से गर के अंदर टास्क की सुरुआत हो चुकी है लेकिन दोस्तो आज गर के अंदर जैसे ही बीबी साइकल सौफ वाला टास्क सुरू हुआ तो टास्क सुरू होते ही परतिक सेसपाल और टेजस्वी वरकास के बीच में बुरी तरीके से चीना जपती और डगका मुकी देखने को मिल रही है क्योंकि दोस्तो आपको बढ़ाते ही कि बीते दिन जहां परतिक सेसपाल ने टेजस्वी से ये वादा किया था कि हम टास्क को पूरी तरीके से फैर तरीके से खेलेंगे और कोई भी एक दूसरी की साइकल को नुकसान नहीं पहुंचाएगा लेकिन दोस्तों बीते दिन ज़्यादा तर गरवालों ने तेजस्वी को सपोर्ट करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा साइकल के जो पार्स थे वो तेजस्वी को दिये थे जिसकी वज़े से कहीं ना कहीं प्रतिक सहिसपाल काफी जलन हो रही है और इसी की वज़े से आश्टास्त के सुरुआत होते ही प्रतिक सहिसपाल बैमानी के उतरा है और तेज़े स्वी के साथ छेड़ जार करने लगे यानि कि उनकी जो साइकल थी उसके पार्स को खींचने लगे और साइकल को तोड़ने की भरपूर कोसिस करने लगे इस दुरान दोस्तों तेज़े स्वी को काफी बुरा लगा और तेजु ने परतिक सहसपाल को रोखने की बरपूर कौसिस की लेकिन परतिक सहसपाल इसके बावजूद नहीं मान रहे हैं और लगातार तेजस्वी की साइकल को तोड़ने की कौसिस करने में लगे हुए हैं अलेंकि दोस्तो पर्तिक सेसपाल ने साफ तोर पर के दिया है कि मैं नियमों से भढ़ कर यानि हट कर कुछ भी अलग नहीं कर रहा हूं जो नियमों में लिखा हुआ है मैं वही कर रहा हूं लेकिन तेज़िस भी करी है कि तुने तुम उससे वाला किया था कि तुम कोई भी त परक नहीं पड़ता खेर दोस्तो टास्क का अंजाम क्या होगा यह देखनो दिल्चस्प होगा क्योंकि दोस्तो इस टास्क में तेज़िस भी के जो वी आईबी वाला टेग है यानि की स्टार है वो दाउं पर लगा हुआ है और तेज़िस भी को अगर वो आपने पास में इस्टार और टिकेट टू फिनाले में बने रहना है तो फिर परतिक सेज़ पाल से अपने साइकल के रक्षा करनी पड़ेगी खिलाल दोस्तो तेज़िव और परतिक के जगरे में आप किसको सपोर्ट करना पसंद करेंगी अपनी राइ कमेंट करके जरूर बताइए